नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, समय से पहले सफ़ेद होने लगे हैं अगर आपके बाल, तो अपनाएँ कुछ एक कारगर उपाय जिन्हें हम आज आपको बता रहे हैं अपने वॉइस ओवर के माध्यम से। तेज़ी से बदलती लाइफ स्टाइल ने सेहत को खास प्रभावित किया है, जिससे समय से पहले ही व्यक्ति पर उम्र का असर दिखने लगा है और ऐसा ही एक लक्षण है तेज़ी से सफ़ेद होते हुए बाल। आजकल के तनाव भरे लाइफस्टाइल का ही असर है कि अधिकांश लोगों के बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं। इन सफ़ेद बालों से बचने के लिए लोग रसायनों का इस्तेमाल करते हैं, पर इससे तो और ज़्यादा तेज़ी से बाल ज़्यादा सफ़ेद हो जाते हैं। इसीलिए आज हम आपको सफ़ेद बालों से बचने के कुछ एक कारगर तरीके बता रहे हैं, जिन्हें अपनाकर आप जल्दी ही इस समस्या से मुक्ति पा सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं बालों के असमय सफ़ेद होने के कारणों के बारे में। सफ़ेद बालों से मुक्ति पाने के लिए सबसे ज़रूरी है कि ये समझा जाए कि ये क्यों सफ़ेद होते हैं। दरअसल इसके कई कारण हैं, जैसे कि खान पान में गड़बड़ी की समस्या से भी बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। विटामिन बी, आयरन, कॉपर और आयोडीन जैसे तत्वों की कमी से अक्सर यह समस्या होती है। साथ ही जो लोग छोटी छोटी बातों पर बहुत जल्दी अधिक तनाव ले लेते हैं, उनके बाल भी कम उम्र में ही सफ़ेद हो जाते हैं। इतना ही नहीं, जिन्हें घबराहट, पैनिक अटैक, डर, जलन इत्यादि समस्याएँ बहुत अधिक होती हैं, उनके साथ भी यह समस्या अधिक होती है। कुछ लोगों को यह समस्या आनुवांशिक रूप से होती है। ऐसी स्थिति में इस समस्या से निपटने के लिए सही दिनचर्या के साथ पौष्टिक और संतुलित डाइट लेना बेहद ज़रूरी है। विटामिन बी से भरपूर भोजन, दही, हरी सब्जियाँ, गाजर, केला इत्यादि का सेवन करें। इनसे सिर में रक्त का प्रवाह ठीक होता है और बाल बेजान नहीं होते हैं। बेहद मुश्किल होता है। साथ ही कुछ घरेलू उपाय के जरिए इस पर काफ़ी हद तक काबू पाया जा सकता है। सफ़ेद बालों को काला करने के लिए हम आपको घरेलू उपाय बता रहे हैं। बालों को नेचुरल तरीके से रंगने के लिए हमेशा आंवला, शिकाकाई इत्यादि का उपयोग करें। साथ ही आंवले को अपने डाइट में भी शामिल करें और आंवले को मेहंदी में मिलाकर या घोल बनाकर बालों की कंडीशनिंग करते रहें। चाहें तो आंवले को बारीक काट लें और गर्म नारियल तेल में मिलाकर सिर पर लगाएं, इससे भी बाल सफ़ेद नहीं होंगे। प्याज का रस सफ़ेद होते हुए बालों के लिए बहुत ही कमाल की चीज़ है, इसीलिए कुछ दिनों तक नहाने से पहले रोज़ सिर में प्याज का पेस्ट लगाएं। आप जल्द ही देखेंगे कि बाल सफ़ेद से काले होने लगे हैं।
सफ़ेद बालों को काला करने के लिए आधा कप दही में चुटकी भर काली मिर्च और चम्मच भर नींबू का रस मिलाकर बालों में लगाएँ। बेसन और दही के घोल से बालों को धोएँ, बाल सफ़ेद से काले होने लगेंगे। इसके अलावा बालों को काला करने के लिए भृंगराज और अश्वगंधा की जड़ें बहुत कारगर साबित होती हैं। इनका पेस्ट बनाकर नारियल के तेल के साथ बालों की जड़ों में लगाएँ और एक घंटे बाद गुनगुने पानी से अच्छी तरह से बाल धो लें। इससे बालों की कंडीशनिंग भी होगी और बाल काले भी होंगे। शुद्ध घी भी सफ़ेद बालों के लिए रामबाण है। ऐसे में प्रतिदिन शुद्ध घी से सिर की मालिश करके भी बालों के सफ़ेद होने की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए, जो कि सफ़ेद होते हुए बालों को काला करने से रिलेटेड थी। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।